दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका prajapati news में। दोस्तों क्या आपको मालूम है mangur machli क्यों नहीं खानी चाहिए या फिर भारत में mangur machli क्यों बैन है? शायद आपको ये भी नहीं मालूम होगा कि mangur machli को इंसानों का मांस खिलाया जाता है और हाल ही में mangur machli खाने से पांच लोगों की मौत हुई है। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। आज के इस वीडियो में mangur machli के बारे में पूरी डिटेल से मैं बताने वाला हूं। दोस्तों जब बात मछली की आती है तो कई सारे ऐसे मांसाहारी लोग हैं जिनके मुंह में पानी आने लगता है, क्योंकि ये न केवल कई सारे लोगों का पसंदीदा खाना है बल्कि स्वास्थ्य के नजरिए से भी मछली काफी ज्यादा फायदेमंद मानी जाती है। वैसे तो मछलियों की लाखों प्रजातियां हैं, लेकिन उसमें mangur machli काफी ज्यादा प्रसिद्ध है। इस मछली को लोग बड़े चाव से खाते हैं और उसका पालन भी बहुत बड़े पैमाने पर किया जाता है। लेकिन दोस्तों इसके अंदर एक ऐसी चीज पाई जाती है जिसे नहीं खाना चाहिए और यही वजह है कि भारत सरकार ने mangur machli के पालन पर सख्ती से रोक लगा दी है। तो इसकी वजह क्या है और क्यों इस मछली को नहीं खाना चाहिए, आज मैं यानी आपका दोस्त विशाल प्रजापति आपको सारी सच्चाई बताने वाला हूं। बस मेरे साथ वीडियो पर बिल्कुल अंत तक बने रहिए। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकॉन भी दिख रहा होगा, उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सबसे पहले। दोस्तों mangur machli भारत में बहुत ही बड़ी मात्रा में लोगों को पसंद है, क्योंकि लोगों के हिसाब से ये मछली न केवल स्वाद में अच्छी होती है बल्कि सेहत के नजरिए से देखा जाए तो ये मछली बहुत ही ज्यादा बढ़िया है, जिसके अंदर भरपूर मात्रा में प्रोटीन और विटामिन पाए जाते हैं। लेकिन दोस्तों थाई mangur machli खाने से इंसान कई सारे रोगों से ग्रस्त हो जाता है। यही वजह है कि थाई mangur machli पालने वालों के ऊपर अब कठोर कार्रवाई हो सकती है, जिसके बारे में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने इस संबंध में पहले से निर्देश जारी कर दिए हैं, जिसमें कहा गया कि मत्स्य विभाग के अधिकारी टीम बनाकर इस बात का निरीक्षण करेंगे कि कहीं कोई इस मछली का पालन तो नहीं कर रहा, और जहां भी इस मछली का पालन हो रहा होगा उसको नष्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि अगर ये मछली ज्यादा अधिक मात्रा में लोगों तक पहुंच जाएगी तो ये बहुत बड़ी महामारी का रूप भी ले सकती है। और इसी वजह से सरकार ने इस मछली के पालन पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। यही वजह है कि सरकार ने अपने निर्देश में यह भी कहा था कि मछली और मत्स्य बीज को नष्ट करने में जो भी खर्च लगेगा वो मछली पालने वालों से लिया जाएगा। आपको बता दें, इस मछली को साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में सबसे पहले केरल राज्य ने बैन किया था, क्योंकि वहां पर इस मछली को खाने से कई सारे लोग बीमार पड़ रहे थे और उसी चीज को देखते हुए केरल की सरकार ने इस मछली के पालन को बैन कर दिया। पर जब इस मछली का आतंक धीरे धीरे बढ़ने लगा तो भारतीय सरकार ने भी उसके दो साल बाद थाई mangur machli को बैन कर दिया, जहां निर्देश के अनुसार ना ही कोई इस मछली की बिक्री कर सकता है, ना ही उसे कोई पाल सकता है।
और अगर ऐसा करता हुआ कोई पकड़ा गया तो न केवल उसकी मछलियों को नष्ट कर दिया जाएगा, बल्कि इन सब में होने वाला खर्चा भी उसी से लिया जाएगा। और अगर कोई बार बार ऐसा करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसे जुर्माना और जेल की सजा तक भुगतनी पड़ सकती है। अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर इस मछली के अंदर ऐसी कौन सी खतरनाक चीज है जिसकी वजह से सरकार इसे पूरी तरह से बैन करने में तुली हुई है। तो दोस्तों, थाई मांगुर मछली थाईलैंड में विकसित की जाने वाली एक ऐसी मछली है जो बहुत जल्दी किसी भी तरह के पानी में विकास कर जाती है। ये मछली एक मांसाहारी मछली होती है जो सड़े गले मांस को भी खा लेती है और पानी में रहने वाले कई अन्य जहरीले जीवों को भी अपना भोजन बनाने में ये मछली कोई कसर नहीं छोड़ती। इस लिहाज से देखा जाए तो इस मछली का सेवन सेहत के लिए काफी ज्यादा घातक है, क्योंकि जब ये मछली सड़े गले मांस और पानी में मौजूद ऊटपटांग की चीजों को खाती है तो वो सारी चीजें इस मछली के शरीर में पहुंच जाती है। ऐसे में अगर उसी मछली को हम खा लेते हैं तो वो सारी हानिकारक चीजें हमारे शरीर में पहुंच जाएंगी और हमें नुकसान पहुंचाना शुरू कर देंगी। ये वजह है कि इस मछली के ऊपर रोक लगाई गई है। ऐसा बताया जाता है कि इस मछली का पालन बांग्लादेश में सबसे ज्यादा किया जाता है। वहीं से इस मछली और इसके बीज को कई देशों में बेचा भी जाता है। कई बार यहाँ छापे भी मारे जाते हैं, परंतु कोई सख्त कानून न होने की वजह से इस मछली का व्यापार करने वाले लोगों के ऊपर कोई सख्त कार्रवाई नहीं हो पाती। जहां कहीं भी ये मछली मिलती है इसे मारकर जमीन में गाड़ दिया जाता है। भारत सरकार द्वारा साल दो हज़ार में ही थाई मांगुर मछली की बिक्री और उत्पादन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, लेकिन इसके बावजूद भी मछली मंडियों में इसकी बिक्री खुलेआम हो रही है, जहां मछली पालने वाले लोग अधिक मुनाफे के चक्कर में तालाबों और नदियों में बैन की गई मांगुर मछलियों को पाल रहे हैं। ये मछली चार महीने में तीन से चार किलो तक बढ़कर तैयार हो जाती है, जो बाजार में बड़े आराम से दो सौ से ढाई सौ रुपए किलो की दर से बिकती है। इस मछली में अस्सी फीसदी तक लेड और आयरन होता है। ऐसे में आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये मछली स्वास्थ्य को कितना नुकसान पहुंचा सकती है। इस मछली को दानव मछली भी कहते हैं, क्योंकि जिस पानी में बाकी मछलियों का रहना दुश्वार हो जाता है और वो मर जाती हैं, उसी पानी में मछली सालों तक जीवित रहती है। गंदे से गंदा बदबूदार पानी जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ना के बराबर होती है, वहां भी ये मछली जीवित रह सकती है। ये मछली जलीय पर्यावरण के लिए काफी ज्यादा घातक है, क्योंकि ये सभी तरह के छोटे मोटे जीवों सहित छोटी मछलियों को भी खा जाती है और अगर वो जीव जहरीले हुए तो इन मछलियों को खाने से उनका जहर हमारे शरीर में फैलकर हमें नुकसान पहुंचा सकता है और ऐसा ही होता आ रहा है। इन्हीं सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए सरकार ने इन मछलियों को बैन किया है। अगर अभी तक आप गलती से भी इस मछली को लाते हैं और परिवार के साथ इसका सेवन करते रहे हैं तो सावधान हो जाइए, अभी भी मौका है, क्योंकि इस मछली को खाना सेहत के लिए बहुत हानिकारक है। इसको खाने से कई तरह की घातक बीमारियां हो सकती है। इस प्रजाति की मछली को ना खाने के लिए लोगों को काफी बड़ी मात्रा में जागरूक भी किया जा रहा है, लेकिन बाजारों में कोई रोक टोक न होने के कारण इसकी बिक्री आसानी से आज भी की जा रही है। अगर आपको मांगुर मछली खाना पसंद है तो आप देसी मांगुर मछली का सेवन कर सकते हैं।
जो कि थाई मांगुर मछली के मुकाबले बहुत ही ज्यादा सेहतमंद होती है और उसके अंदर शीशे या बाकी तत्व मौजूद नहीं होते। बाकी क्या आपको मछली खाना पसंद है या फिर आप शुद्ध शाकाहारी हैं? अपना जवाब कमेंट बॉक्स में देना। इसी तरह की वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।